दोस्तों आज मैं आपको करेले खाने के कुछ फायदे बताऊंगा तो वीडियो को अंतक जरूर देखेगा तो चलिए शुरू करते हैं हरी सबजियों के बीच आकर्शित करने वाला करेला सौद में भले ही कड़वा लगता हो लेकिन इससे होने वाले फायदे जरूर मेठे होते हैं करेले में फॉस्फोरस पर्याप्त मात्रा में पाय जाता है ये तत्तों कफ और पाचन संबंधी समस्याओं को दूर करता है इसके सेवन से भोजन का पाचन ठित रह से होता है अस्थमा की शिकायत होने पर करेला बेहद फाइदेमंद होता है दमारोग में करेली की सबजी खाने से लाब मिलता है पेट में गैस बनने और अपच होने पर करेली का रसका सेवन करना अच्छा माना जाता है जिससे लंबे समय के लिए यह विमारी दूर हो जाती है। करेले का जूस पीने से लिवर मजबूत होता है और लिवर की सभी समस्याएं खत्म हो जाती है। प्रति दिन इसके सेवन से एक सपता में परिमाड पराप्त होने लगते हैं। इससे पीलिया में भी लाब मिलता है। करेली की पत्तियों या फल को पानी में उबाल कर इसका सेवन करने से रोग प्रति दोधक छमता बढ़ जाती है। और किसी भी प्रकार का संक्रमड ठीक हो जाता है। दोस्तों क्या आपको पता है। उल्टी दस्त या हैजा हो जाने पर करेली के रस में काला नमक मिलाकर पीने से तुरंत आराम मिलता है। जलोधर की समस्या होने पर भी दो चमच करेली का रस पानी मिलाकर पीने से लाब मिलता है। लकवा या पैरलिसिस में भी करेला बहुत कारगर होता है। इसमें कच्छा करेला खाने से रोगी के लिए लाब दायक होता है। दोस्तों क्या आपको पता है, खुन साफ करने के लिए भी करेला अमरित के समान होता है। डियाबेटीज में एक चौथाई कप करेले का रस उतने ही गाजर के रस के साथ पीने पर लाब मिलता है। खुनी बवाशीर में करेला त्यंत लाब दायक होता है। एक चमच करेले के रस में आधा चमच शक्कर मिला कर पीने से आराम मिलता है। गठिया हाथ पैरों में जलन होने पर करेले के रस की मालिश काफी लाब दायक मान जाती है। दोस्तों किड़ने की समस्याओं में करेले का उबला पानी वा करेले का रस दोरों ही बेहद लाबकारी माना जाता है। ये किड़ने को सक्रिय कर हानिकारक तक्तों को शरीट से बाहर करने में मदद करते हैं। हिर्दय सम्मंधी समस्याओं के लिए करेला एक बहतर इलाज माना जाता है करेला हानिकारक वसा को हिर्दय की धमनियों में जमने नहीं देता है जिससे रक्त संचार अच्छा बना रहता है दोस्तों कि आपको पता है निम्बू के रस के साथ करेले के रस को चहरे पर लगाने से मुहा से ठीक हो जाते हैं कैंसर से लड़ने के लिए करेले का रस का सेवन बहुत ही लाबकारी सिध्ध होता है तो दोस्तों ऐसी जानकारी के लिए वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद